दिल्ली एनसीआर आज फिर से घने कोहरे की चपेट में है तो कड़ाके की ठंड ने भी दिल्ली वासियों की मुसीबत को बढ़ा दिया है। दिल्ली के पालम एयरपोर्ट के पास जीरो विजिबिलिटी दर्ज की गई है तो सफदरजंग में 50 मीटर से भी कम विजिबिलिटी रही।
और मौसम विभाग के मुताबिक आज भी दिल्ली में कोल्ड डे रहेगा। सफदरजंग में 4.8 डिग्री टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया है तो और पालम में 7 डिग्री टेम्परेचर दर्ज किया गया। घने कोहरे के कारण एक तरफ जहां गाड़ियों की रफ्तार पर लगाम है तो नॉर्थ और सेंट्रल इंडिया से दिल्ली पहुंचने वाली 30 ट्रेनें अब लेट चल रही हैं।
विजिबिलिटी बेहद कम होने से फ्लाइट्स भी डिले हो गई हैं, ट्रेन भी डिले हो गई है और काफी ज्यादा ठंड बढ़ गई है। दिल्ली एनसीआर में कोहरा सुबह से ही देखने को मिला, जिसकी वजह से गाड़ियों की रफ्तार भी धीमी होती हुई नजर आई।
राजधानी दिल्ली समेत पूरे उत्तर भारत में कड़ाके की ठंड पड़ रही है और इसी के साथ पूरा दिल्ली एनसीआर इस समय कोहरे की चपेट में है, जिसके चलते लोगों को कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। इस वक्त हम कर्तव्य पथ पर मौजूद हैं और यहाँ पर आपको तस्वीरें दिखा दें तो आप देखिए चारों तरफ जो है एक घने कोहरे की चादर है, जिसके चलते आ, लोगों की जो गाड़ियां हैं उनकी रफ्तार धीमी हो गई है। तमाम जो लोग अपने अपने घरों से सुबह निकल रहे हैं ऑफिस के लिए या फिर दूसरी जगह जाने के लिए, वो अपनी गाड़ियों की रफ्तार तो धीमे किए ही हैं, लेकिन साथ ही साथ गाड़ियों की लाइटें भी जलाकर, पार्किंग लाइट तक चलाकर चल रहे हैं ताकि किसी भी तरह से दुर्घटना ना हो। यहां से आप देखेंगे तो महज चंद कदम की दूरी पर इंडिया गेट है, लेकिन आपको इंडिया गेट दिखाई नहीं देगा क्योंकि वो घने कोहरे की चादर में जो है छिपा हुआ है। इसी के साथ 26 जनवरी की परेड के लिए भी तैयारियां चल रही हैं। आपको आवाजें भी सुनाई दे रही होंगी, जो फोर्सेस के बैंड हैं वो बैंड की धुन पर तमाम जो जवान हैं वो कदम ताल करते हुए प्रैक्टिस कर रहे हैं, लेकिन आपको विजिबिलिटी इतनी कम है जिसके चलते कुछ भी दिखाई यहाँ पर नहीं देगा। वहीं अगर हम सोमवार की बात करें तो मौसम विभाग के मुताबिक इस बार की सर्दी का सबसे कम तापमान वाला दिन सोमवार को दर्ज किया गया, जब 3.3 डिग्री सेल्सियस यानी कि आम समय के मुताबिक 4 डिग्री कम था तापमान। वहीं सोमवार को इस बार की सर्दी का सबसे घने कोहरे वाला दिन भी जो है दर्ज किया गया। फिलहाल एक बार फिर आपको तस्वीरें दिखा दें, ये कर्तव्य पथ की तस्वीरें हैं जहां पर विजिबिलिटी बेहद कम है, जिसके चलते लोगों को खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। आप देखें कि यहां से महज चंद कदम की दूरी पर रायसीना हिल है, जहां पर प्रधानमंत्री कार्यालय, राष्ट्रपति भवन और गृह मंत्रालय तमाम ऑफिस हैं, लेकिन आपको घने कोहरे के चलते कुछ भी यहां दिखाई नहीं देगा। कुछ इसी तरह का हाल पूरे उत्तर भारत में है। वहीं मौसम विभाग की माने तो अगले कुछ दिनों तक सुबह इसी तरीके से घने कोहरे की चादर में पूरा उत्तर भारत सिमटा रहेगा।